प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दो हज़ार पच्चीस तक देश को पाँच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाने का लक्ष्य रखा है। कोरोना ने इस लक्ष्य को थोड़ा दूर कर दिया है, लेकिन अब माना जा रहा है कि विदेशी निवेश के दम पर भारत दो हज़ार पच्चीस तक पाँच ट्रिलियन डॉलर के लक्ष्य को हासिल कर सकता है। ऑडिट फर्म डेलॉइट ने एक सर्वे किया है। इस सर्वे में दुनिया के एक हज़ार दो सौ उद्योगपतियों को शामिल किया गया है। इन बारह सौ उद्योगपतियों में से चवालीस फीसदी ने माना है कि वो भारत में ज़्यादा निवेश करेंगे। कुछ उद्योगपति भारत में पहली बार निवेश की योजना भी बना रहे हैं। भारत को पाँच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाने के लिए हर साल सौ अरब डॉलर के विदेशी निवेश की जरूरत होगी। डेलॉइट के सर्वे में माना गया है कि भारत के लिए हर साल सौ अरब डॉलर का विदेशी निवेश लाना मुश्किल काम नहीं है। इस वक्त दुनिया में निवेश के लिए भारत पहली पसंद बना हुआ है। भारत के सात सेक्टर्स ऐसे हैं जहां विदेशी बड़ा निवेश कर सकते हैं। इनमें कपड़ा, फूड प्रोसेसिंग, इलेक्ट्रॉनिक्स, औषधि, ऑटो और केमिकल सेक्टर शामिल हैं। कारोबारी साल दो हज़ार इक्कीस में इन सेक्टर्स ने निर्यात में एक सौ इक्यासी अरब डॉलर का योगदान दिया था। सर्वे में पता चलता है कि अमेरिका में चीन, ब्राज़ील, मैक्सिको और वियतनाम जैसे बाज़ारों की तुलना में भारत को लेकर सबसे मजबूत पॉजिटिव धारणा है। हालांकि अभी भी विदेशी निवेशक चाहते हैं कि भारत में बिजनेस करने में और आसानी हो। हाल में जो भी सुधार सरकार ने किए हैं वो इन निवेशकों के लिए काफ़ी नहीं है। यानी विदेशी निवेशक चाहते हैं कि भारत में कारोबारी माहौल में और सुधार होना चाहिए। अगर पाँच ट्रिलियन डॉलर के लक्ष्य को पाना है तो ऐसा करना ज़रूरी भी है। पाँच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी के लक्ष्य को पाना भारत के लिए बड़ी उपलब्धि होगी। इसके बाद भारत की गिनती अमेरिका, चीन और जापान जैसे देशों में होने लगेगी, जो अपने मनी पावर के दम पर सुपर पावर के तौर पर देखे जाते हैं। और ये कौन नहीं चाहेगा। तमाम चुनौतियों के बावजूद मोदी सरकार का हौसला बुलंद है और इस कॉन्फिडेंट की वजह भी है। एक लाख करोड़ डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने में देश को पचपन साल लगे, जबकि पिछले छह साल में देश की अर्थव्यवस्था में एक लाख करोड़ डॉलर और जुड़ गए हैं। साल दो हज़ार चौदह में भारतीय अर्थव्यवस्था का आकार एक दशमलव आठ पाँच ट्रिलियन डॉलर था, जो अब तीन ट्रिलियन डॉलर के करीब जा चुका है। लेकिन इसके बावजूद देश कोरोना के बीच जिस तरह से आर्थिक चुनौतियों से गुजर रहा है, उसमें पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी का सपना धुंधलाता हुआ भी दिखाई देता है। लेकिन अगर मोदी सरकार की नीतियां कारगर रहीं तो वो दिन दूर नहीं जब भारत पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी होगा।